ये देखिए गाइस, आज की हमारी रेसिपी मिक्स वेज सब्जी। तो देखिए कितनी यम्मी और कितनी टेस्टी बनी है, देखने में ही मुंह में पानी आ रहा है। तो चलिए बनाते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज देखिए हम बनाने जा रहे हैं मिक्स सब्जी, मिक्स वेजिटेबल। तो देखिए हमने क्या क्या लिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं ये पांच मिर्च ले ली हैं हरी, और ये लहसुन की कलियाँ पाँच से छः, प्याज दो मीडियम साइज़, और प्याज आप थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, गोभी, मटर, गाजर और ये बीन्स, और ये हम सारी मिक्स कर लेंगे। इनके अलावा भी आप सब्ज़ी ले सकते हैं। ये देखिए दो मीडियम साइज़ के आलू, क्योंकि बच्चों को आलू ज़्यादा पसंद आते हैं, इस वजह से आप इनमें से सब्जियां जो बढ़ाना चाहते हैं वो बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। तो ये देखिए बंद गोभी, ये हमारी लगभग तीन से चार कटोरी है। इसको आप जो सब्ज़ी आपको ज़्यादा पसंद हो वो ज़्यादा कर लीजिए, जो कम पसंद हो वो कम कर दीजिए। तो चलिए बनाते हैं मिक्स सब्जी। इसे रखते हैं साइड में। और ये देखिए गाइस, हमने अपना चॉपर ले लिया है, उसमें प्याज लहसुन, देखिए गाइस हमने अपना चॉपर ले लिया है, उसमें हमने प्याज लहसुन और ये सब डाल दिया है जो मसाले थे। ये लहसुन भी डाल दिया है, हरी मिर्च भी डाल देंगे इसमें, और इसको हम महीन चॉप कर लेंगे। अब इसको हम चॉप कर लेंगे। तो देखिए महीन चॉप कर लिया है हमने चॉपर में डालकर। ये हमने लिया है एक से डेढ़ इंच अदरक की टुक अदरक का टुकड़ा, इसको भी हम चॉप कर देंगे। अब ये टमाटर दो मीडियम साइज़ के, इनको भी हम चॉप कर लेंगे। अब ये देखिए गाइस, हमने अपना ऑयल रख दिया है, तो आप जो भी ऑयल खाना चाहें, आप वो मस्टर्ड ऑयल या फिर कोई भी ऑयल ले सकते हैं जो खाते हो आप। इसको गर्म कर लिया है। ये डाला हमने एक स्पून ज़ीरा, भून लिया है इसको। तो आप डालेंगे अपना चॉप किया हुआ लहसुन, प्याज और अदरक मिर्च का जो चॉप कर रखा था। ये देखिए इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जिसकी वजह से प्याज हमारा जल्दी कुक हो जाएगा। ये देखिए गाइस, अब हम इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। तो ये हमने हींग हींग ऐड करी है, हींग को भी अच्छे से भून लेंगे इसमें चलाते हुए। और अब सूखे मसाले थोड़े से, जो कि ये हमने एक स्पून ली भर करके धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर, एक स्पून ही मिर्च डाली है क्योंकि ये मिर्च काल कड़वी नहीं होती है, इस वजह से ये डाल देते हैं। ये देखिए हमने जो टमाटर चॉप करके रखे थे वो भी डालकर इसमें पका लेंगे अच्छे से। तो नमक हमने जैसा कि डाला ही है, तो ये अच्छे से पक जाएंगे। ये हमने कस्तूरी मेथी ली है, ये वही कस्तूरी मेथी है जो हमने घर में बनाई थी, जिसकी वीडियो हमने आप लोगों को दिया था। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप देख लीजिएगा। इसको भी हम चलाते हुए भून लेंगे अच्छे से।
गाइस इस समय मौसम की सब्जियां बहुत अच्छे से आती हैं, जो कि बहुत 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 ज़्यादा आती हैं, ये बहुत अच्छी होती हैं। तो अपनी सब्जियां ऐड करेंगे। ये हमने ले ली है बीन्स, गाजर, मटर, गोभी, आलू। इनको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से, क्योंकि जब हम बंद गोभी ऐड करेंगे तो वो हम अच्छे से मिक्स नहीं कर पाएंगे, तो ये सब्जियां मिक्स होंगी पहले से तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो अब हम डालेंगे इसमें अपनी बंद गोभी जो कट करके रखी थी, सारी की सारी इसमें डालेंगे। गाइस बंद गोभी आप लोगों को ज़्यादा लग रही होगी, मगर जब ये कुक हो जाएगी तो ये बैठ जाएगी, तो ये ज़्यादा नहीं लगेगी। तो इसीलिए हमने बोला था कि आप अपने हिसाब से जो भी सब्जियां खाएं, जैसे शिमला मिर्च वगैरह है, तो वो आप ऐड कर सकते हैं मिक्स वेजिटेबल में। पनीर भी इसमें ऐड कर सकते हैं, बट हमारे पास इस समय पनीर नहीं था, इसी वजह से हमने आलू ऐड किए हैं। आलू ऐड करने के दो कारण हैं, एक बच्चे बच्चों को भी बहुत पसंद आता है और अच्छा भी लगता है। तो ये हमने ऐड किया नमक स्वाद के अनुसार, और इसको चलाते हुए ढककर हम पका लेंगे। ये देखिए ढक करके पकाएंगे। ये देख सकते हैं गाइस, ऐसे ही चलाते हुए हमें इसे कुक करना है अच्छे से। लगभग 10 मिनट से 15 मिनट में ये सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो जाती है और बहुत यम्मी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। ये देखिए गाइस हमारी बन चुकी है सब्ज़ी। तो अगर आप थोड़ा सा सूखा नहीं पसंद करते हैं तो थोड़ा सा लगा लिपटा रख सकते हैं। तो ये देखिए गरम मसाला ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार, और अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी धनिया, मिक्स कर लेंगे और फिर ऐड करेंगे हम हरी धनिया। देखिएगा इसमें हरी धनिया हम थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा रखेंगे क्योंकि हमें हरी धनिया का ज़्यादा फ्लेवर अच्छा लगता है। तो ये आप देख सकते हैं कटोरी भर के हरी धनिया है, तो हम उसी बाउल से धनिया ऐड करेंगे और उसके बाद सर्व करेंगे। आप अधिक सूखी चाहते हैं तो आप अधिक सूखी भी कर सकते हैं। तो इसे सर्व करेंगे और ये देखिएगा इस सब्ज़ी हम अपनी सर्व कर रहे हैं। और अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। अपने कमेंट हमें ज़रूर बताएं और बताएं कि नेक्स्ट डे हमें क्या रेसिपी आप लोगों के लिए लानी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye, see you.